Bigg Boss contestants Priyanka Chahar Choudhary को ट्विटर पर ट्रोल किया जा रहा है। शो में Priyanka शालीन भनोट को बुली करती दिखी हैं और एक्ट्रेस की यह हरकत लोगों को पसंद नहीं आई। Priyanka के साथ टीना को भी लोग खरी खोटी सुना रहे हैं। टीवी का विवादित रियलिटी शो Bigg Boss 16 चर्चा में है। शो के ग्रैंड फिनाले में अब कुछ ही दिन बचे हुए हैं, जिस वजह से कंटेस्टेंट्स की नजरें ट्रॉफी पर हैं तो वहीं दर्शक भी शो के खिलाड़ियों की एक एक हरकत पर नजर बनाए हुए हैं। इन दिनों शो में एक तरफ मंडली है, दूसरी तरफ Priyanka चाहर चौधरी और टीना दत्ता का ग्रुप बना हुआ है, जिसमें शालीन भनोट नहीं दिख रहे हैं। Bigg Boss में शालीन भनोट काफी अकेले पड़ गए हैं। इतना ही नहीं, बीते एपिसोड में प्रियंका-टीना ने मिलकर शालीन को काफी तंग भी किया, जिसके बाद एक्टर फूट फूट कर रोते हुए नजर आए। वहीं अब सोशल मीडिया पर Priyanka को फटकार लगाई जा रही है। लोगों का फूटा गुस्सा। दरअसल Bigg Boss 16 के बीते एपिसोड में कई बार ऐसा देखने मिला था जब शालीन ने टीना दत्ता और Priyanka चौधरी को इग्नोर किया, लेकिन वह दोनों मिलकर शालीन से खूब पंगे ले रही थी। एक बार अर्चना गौतम ने भी शालीन भनोट के मजे लिए, जिस वजह से वह चिढ़ भी गए थे। वहीं अब सोशल मीडिया पर लोगों का गुस्सा फूट रहा है। कई लोगों ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि Priyanka को शालीन को बुली करना बंद कर देना चाहिए। वहीं कुछ लोगों ने शालीन को अच्छा इंसान बताया है। टीना से लड़ाई के बाद अलग पड़े शालीन भनोट। बता दे कि Bigg Boss 16 में शालीन भनोट का बॉन्ड सुंबुल तौकीर खान से बना था, लेकिन दोनों के बीच काफी लड़ाई हुई और फिर दोनों अलग हो गए। इसके बाद शालीन को टीना के रूप में दोस्त मिला। हालांकि दोनों कई बार यह भी कहते दिखे कि वह एक दूसरे के लिए फील करते हैं। दोनों कई बार थोड़ा क्लोज भी आए, लेकिन Salman Khan से लेकर दर्शकों तक ने टीना शालीन के रिश्ते को फेक बताया। वहीं अब दोनों एक दूसरे से बुरी तरह लड़ते नजर आते हैं। इस हफ्ते दोनों ने एक दूसरे को नॉमिनेशन में भी डाला है।